Hi champions, this is Prem welcoming you all to another exciting video of Educational Hix. आज के इस वीडियो में हम क्लास 9 के साइंस का chapter number 4 structure of an atom पढ़ने वाले हैं। चैप्टर नंबर 3 एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स का सक्सेशन चैप्टर भी मान सकते हो आप इसे। हमने चैप्टर नंबर 3 में एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स को केवल बाहर बाहर से पढ़ा था और ये चैप्टर है जिसमें हम एटम के अंदर भी कोई चीज होती है क्या का पता लगाएंगे। क्या सचमुच होती है, आपको क्या लगता है, जरूर बताना मुझे। और इस चैप्टर में हम बिल्कुल वही पढ़ने वाले हैं। एक चीज तो आपको बिल्कुल बताने की जरूरत नहीं है कि भाई आपको पता है कि एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स मिलकर अलग-अलग तरीके के मैटर फॉर्म करते हैं। कोई मैटर सॉलिड होता है, कोई लिक्विड होता है, कोई गैस होता है। आजकल तो एक नया भी आ गया, कोई प्लाज्मा भी हो जाता है। कभी सोचा है क्या कि ये सॉलिड, लिक्विड, गैस, प्लाज्मा ये अलग-अलग तरीके के मैटर क्यों हैं? बनते तो ये सभी एटम्स से ही हैं, अलग क्यों है? भाई इनमें जो डिफरेंस है ना, ये इनके टाइप ऑफ एटम की वजह से है। जी हाँ, सॉलिड का एटम अपना अलग फीचर रखता है, अपना अलग कैरेक्टरिस्टिक रखता है, उसकी अपनी अलग क्वालिटीज होती है, इस वजह से वो सॉलिड बनाता है। लिक्विड का एटम अपनी अलग क्वालिटी रखता है, इस वजह से वो लिक्विड बनाता है। ऐसे ही अलग-अलग तरीके के मैटर अलग-अलग तरीके के एटम्स से मिलकर बनते हैं। तो सबसे पहली चीज जो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि भैया एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स में क्या डिफरेंस होता है जिससे वो अलग-अलग तरीके के मैटर बनाते हैं, पहली बात। दूसरी बात, जॉन डेल्टन ने 1808, ईयर 1808 में एक बात कही थी कि atom is indivisible and indestructible. ध्यान से सुनना मेरी बात कि एटम को ना तो तोड़ सकते हैं ना तो छोटा कर सकते हैं। क्या ये बात सही है? भाई 1808 में इन्होंने ये बात कही थी और नाइनटीन्थ सेंचुरी खत्म होते होते ना इनकी ये बात पूरी तरीके से गलत साबित होती है। कैसे? साइंटिस्टों ने इस बात का भी पता लगाया कि एटम के अंदर भी कोई चीज होती है। कैसे पता लगाया? आपने वो कंघी और पीस ऑफ पेपर वाला एक्सपेरिमेंट तो किया होगा। कंघी को बालों में रगड़कर फिर आप उसे छोटे-छोटे टुकड़े, कागज के टुकड़े अट्रैक्ट करते हो, है ना? किया है कि नहीं? बचपन में सबने किया होगा। क्यों अट्रैक्ट करता है? एटम के अंदर कुछ तो चीज होगी ना, कोई तो चार्ज जैसी चीज होगी जो खींच रही है इस पीस ऑफ पेपर को। बस इसी वजह से साइंटिस्ट लोगों को लगा कि एटम को डिवाइड किया जा सकता है और एटम के अंदर भी कोई ना कोई चीज जरूर है। तो दूसरी चीज हम पढ़ेंगे कि एटम के अंदर क्या ऐसी चीज है, क्या ये चार्ज जैसी कोई चीज है ना, कोई पॉजिटिव चार्ज, कोई निगेटिव चार्ज, तभी तो एक दूसरे को खींच रहा है ना, ये क्या चीज है? इस बात का पता लगाएंगे हम इस chapter, chapter number 4 structure of atom में। तो let's get started. Are you ready for it? Channel को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर देना मेरे भाई, घंटे को पकड़ के ना बस ऐसे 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 बेल आइकन प्रेस कर देना, so that you can't miss any update from educational hikes. Let's get started.
Hey everyone, welcome to desktop screen. इस chapter chapter number four structure of atom में ना हम जॉन डेल्टन की कही हुई एक बात को ना गलत प्रूफ करेंगे। इस पूरे चैप्टर में हम उनकी कही हुई बात को गलत प्रूफ करेंगे। जॉन डेल्टन ने हमें बताया था कि भैया जो एटम होता है उसको हम डिवाइड नहीं कर सकते हैं, वो एक इनडिविजिबल पार्टिकल्स होता है। लेकिन जैसे जैसे समय बीता साइंटिस्ट लोगों को ना कुछ ऐसी चीजें मिली जिससे उन्हें पता चला कि भैया एटम के अंदर भी कोई ना कोई चीज तो जरूर है। और वो चीज क्या है? वो चीज चार्ज्ड पार्टिकल्स है, पॉजिटिव चार्ज है, निगेटिव चार्ज है, न्यूट्रल चार्ज है। और इस बात का पता कैसे चला? जब जॉन डेल्टन ने एक बार बता दिया कि एटम को हम डिवाइड ही नहीं कर सकते थे, तो साइंटिस्ट लोगों को मान लेनी चाहिए ना उनकी बात। क्यों नहीं मानी उन्होंने? उन्होंने इसलिए नहीं मानी क्योंकि बचपन में हम एक्टिविटी करते हैं। कौन सी activity? Comb dry hair. Does the comb then attract small pieces of paper? हम सभी ने बचपन में कभी ना कभी ये वाली एक्टिविटी तो करी ही होगी। हम क्या करते हैं, हम अपने बालों को जब कभी भी झाड़ते हैं कंघी से, तो जो हमारा कंघी होता है वो बालों से रब होता है, रगड़ता है, बिल्कुल रगड़ता है। और रगड़ने की वजह से ये जो कॉम्ब होता है ये चार्ज हो जाता है। और जब भी इस कॉम्ब को हम छोटे-छोटे कागज के टुकड़ों के पास ले जाएंगे ना, तो होगा क्या कि ये जो कॉम्ब है ना, ये इन कागज के टुकड़ों को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेगा, खींच लेगा मेरी भाई। अब देखो खींचता कोई कब है? जब इनके अंदर चार्जेस होते हैं। किसी के पास पॉजिटिव चार्ज होगा, किसी के पास निगेटिव चार्ज होगा, तभी तो ये एक दूसरे से अट्रैक्ट हो रहे हैं, तभी तो एक दूसरे को खींच रहे हैं। बिल्कुल। तो भैया इस एक्टिविटी से साइंटिस्ट लोगों को थोड़ा डाउट हुआ कि एटम के अंदर भी कोई ना कोई चीज तो जरूर होती है। एक और एक्टिविटी है, हम अपना एक ग्लास रॉड लेते हैं, एक ग्लास का रॉड लेते हैं और उसको मखमल के कपड़े के साथ रगड़ते हैं, सिल्क के कपड़े के साथ रब करते हैं। ठीक है, आपने भी ये किया होगा। अच्छा, रगड़ने के बाद होता क्या है कि ये जो ग्लास रॉड होता है ना, ये बलून को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकता है। ग्लास रॉड रगड़ लो सिल्क के कपड़े से और उसके बाद एक बलून को फुला लो। जब बलून को फुला के तुम इस रॉड के पास ले आओगे ना, तुम देखोगे ये रॉड ऑटोमेटिकली बलून को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर ले रहा है। तो यहां क्या है, कोई ना कोई चार्ज तो जरूर है, कोई पॉजिटिव चार्ज है, कोई निगेटिव चार्ज है। तो भाई इन दोनों एक्टिविटीज से साइंटिस्ट को डाउट हुआ कि एटम के अंदर कुछ ना कुछ चीज तो जरूर है और इस चीज का पता लगाना ही चाहिए। तो भैया from these activities can we conclude that on rubbing two objects together they become electrically charged? तो इस एक्टिविटी से, इन दोनों एक्टिविटीज से, ये जो बाल वाली एक्टिविटी है और ये जो सिल्क के कपड़े को जब हम रॉड से रगड़ते हैं, तो इन दोनों एक्टिविटीज से क्या हम ये मतलब निकाल सकते हैं कि दो ऑब्जेक्ट्स को जब एक दूसरे से रब करा जाता है तो उनमें चार्ज आ जाता है? बिल्कुल, हमने अपने बालों को जब कंघी से रब करा तो जो कंघी है वो चार्ज हो गई, और ये ग्लास रॉड को जब सिल्क के कपड़े से रगड़ा गया, रब करा गया, तो ये रॉड चार्ज हो गई। इसका मतलब क्या है? रगड़ने से चार्ज आता है, बिल्कुल आता है। तो भैया कहां से आता है? Where does this charge come from? ये चार्ज कहां से आ गया? पहले तो कुछ नहीं था, एटम के अंदर कुछ नहीं था ना, जॉन डाल्टन ने बताया था, फिर ये चार्ज कहां से आ गया? तो इस क्वेश्चन का आंसर हम तब कर पाएंगे जब हम ये जानते होंगे कि भैया एटम को भी डिवाइड किया जा सकता है और एटम के अंदर भी चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं। अब पता लगाते हैं कि भाई इन बातों का पता किसने लगाया। Many scientists contributed in revealing the presence of charged particles in an atom. भैया कई सारे ऐसे हमारे वैज्ञानिक थे जिन्होंने ये पता लगाने की कोशिश करी कि एटम के अंदर कुछ तो चार्ज जैसी चीज है जिससे जब कभी भी हम किसी एक एटम को रगड़ते हैं तो वो अट्रैक्ट करता है किसी दूसरी चीज को, ठीक है। तो इस बात का पता लगाने के लिए बहुत सारे साइंटिस्टों ने ना बहुत सारा एक्सपेरिमेंट किया, लेकिन कुछ मेन साइंटिस्ट थे जिनका जो एक्सपेरिमेंट था वो ये पता लगाने में काम आया, और उनमें सबसे पहले थे jj थॉम्सन, उसके बाद थे अर्नेस्ट रदरफोर्ड और फिर थे जेम्स चैडविक, ठीक है। इन्होंने हमें क्या बताया? इन्होंने हमें रोटोमेक पेन बताया। रोटोमेक पेन क्या है भैया? ये क्या है? ये अजीबो गरीब सी चीज आप क्या बोल रहे हो? रोटोमेक पेन क्या है भैया? ये एक ट्रिक है। ये ट्रिक से तुम याद कर सकते हो कि जो एटम के अंदर चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं उनको इन्वेंट किसने किया, उनको डिस्कवर किसने किया है। सबसे पहला रोटो का आर, आर का मतलब अर्नेस्ट रदरफोर्ड, उन्होंने क्या डिस्कवर किया था? प्रोटॉन की डिस्कवरी की थी, यानी पॉजिटिव चार्जेस की डिस्कवरी किन्होंने करी? रदरफोर्ड ने करी। उसके बाद रोटोमेक के बाद क्या आता है? टी आता है। टी ना, टी का मतलब क्या होता है? टी का मतलब होता है Thomson, J J Thomson. J J Thomson ने क्या बताया? इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी करी उन्होंने, उन्होंने निगेटिव चार्ज के बारे में बताया। उसके बाद आखिरी में आते हैं रोटोमेक पेन का सी, यानी जेम्स चैडविक, जिन्होंने न्यूट्रॉन यानी न्यूट्रल चार्ज की डिस्कवरी करी। समझ में आया? तो भैया एटम के अंदर अभी तक हमने पढ़ा कि कुछ चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं, उन चार्ज्ड पार्टिकल्स को हम प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन कहते हैं, और इनको डिस्कवर करने वाले साइंटिस्ट का जो नाम है वो आप इस ट्रिक से याद कर सकते हो, रोटोमैक पेन। रोटोमैक आर का मतलब रदरफोर्ड, टी का मतलब थॉम्सन और सी का मतलब चैडविक। पेन का प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है। तो अब तक हमें यह पता चल चुका था कि भैया एटम के अंदर कुछ ना कुछ चार्ज्ड पार्टिकल तो जरूर होता है। नाउ अब हम एक एक करके पढ़ेंगे कि इन चार्जेस की डिस्कवरी किसने करी और कैसे करी। तो सबसे पहला discovery of electrons, क्योंकि सबसे पहले एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स का ही पता लगाया गया था, यानी 1897 वो साल था जिस साल jj Thomson नाम के एक साइंटिस्ट ने एक ऐसी चीज का आविष्कार कर दिया जिससे आज हमारे घरों में पंखा, लाइट, वॉशिंग मशीन, फ्रिज, ये सारी चीजें जो चल रही है ना, वो इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी से ही शुरू हुई। मतलब ईयर 1900 आते आते हमें पता चल चुका था कि ये जो एटम होता है, जो जॉन डाल्टन ने कहा था कि एटम को डिवाइड नहीं कर सकते हैं, तो भाई ईयर 1900 आते आते हमें ये पता चल चुका था कि ये जो एटम होता है ना, ये कोई साधारण सी चीज नहीं है, ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिसको हम डिवाइड ना कर सके, बल्कि इस एटम के अंदर कम से कम एक सब एटॉमिक पार्टिकल तो पाया ही जाता है, यानी एटम से छोटा भी एक चीज पाया जाता है जिसको हम इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। और इस इलेक्ट्रॉन की जो डिस्कवरी करी थी वो किसने करी थी? jj Thomson ने। यानी thanks to jj Thomson, जिनकी वजह से आज हम पंखा, लाइट, बिजली, कंप्यूटर, जो कुछ भी इलेक्ट्रिसिटी से चलती है ना, वो इलेक्ट्रॉन्स की वजह से हुआ है। ठीक है, तो भैया jj Thomson ने सबसे पहला बताया हमें कि एटम के अंदर एक छोटा सा पार्टिकल होता है जिसको हम इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। तो इस तरीके से इलेक्ट्रॉन्स की डिस्कवरी तो कर दी गई। अब बात आती है प्रोटॉन्स यानी पॉजिटिव चार्ज एटम्स के अंदर कैसे पाया गया। तो भाई जब इलेक्ट्रॉन्स की डिस्कवरी हुई थी ना 1897 में, इससे कहीं ज्यादा पहले यानी 1886 में ही अगर पॉजिटिव चार्जेस का हमें पता लगाना होता तो हम पता कर चुके होते। लेकिन हुआ क्या कि भाई even before the electron was identified, E. Goldstein in 1886 discovered the presence of new radiations in a gas discharge and called them canal rays. हुआ क्या कि एक जर्मन के, अ, फिजिसिस्ट थे, लगभग इनकी उम्र 36 साल रही होगी, उन्होंने क्या करा ना, एक ट्यूब लिया, आप देख पा रहे हो ये ट्यूब है, और इस ट्यूब में इन्होंने हीलियम गैस भर दिया। ये देख रहे हो, ये जो छोटे-छोटे एटम्स दिख रहे हैं ये हीलियम गैस के एटम्स हैं। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया, इस पूरे ट्यूब में हीलियम गैस के एटम्स को भर दिया, यानी हीलियम गैस को इस ट्यूब में डाल दिया। और डालने के बाद इन्होंने क्या किया, इसके एक टर्मिनल को पॉजिटिव से और एक टर्मिनल को बैटरी के निगेटिव एंड से कनेक्ट कर दिया। भाई हुआ क्या कि जब ये जो निगेटिव टर्मिनल वाला जो एंड था, ये जब इलेक्ट्रॉन्स रिलीज करता था, ये देखो आप देख पा रहे हो, यहां से देखो एक इलेक्ट्रॉन जाएगा, टकराएगा हीलियम से और एक नया रेज निकल रही है। ये देखो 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 हुआ क्या कि भाई जब इलेक्ट्रॉन्स यहां से निकला, इलेक्ट्रॉन्स यहां से निकला और जब हीलियम आयन से टकराया ना, तो वो एक नई तरीके की रेडिएशन दिया, और इस रेडिएशन को देखकर ई गोल्डस्टीन ने इस रेडिएशन को एक नाम दिया, कैनॉल रेस, ठीक है। कैनॉल रेस 1886 में ही पाया गया था और ये जो रेस थी ना, ये पॉजिटिवली चार्ज रेस थी। कैसी, कैसी रेस थी ये? ये पॉजिटिवली चार्ज थी। आप देख पा रहे हो कि पॉजिटिव आयंस निकल रहे हैं। ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये जब हीलियम से टकराता था तो यहां से जो रेज निकलती थी इसको उन्होंने क्या कहा? इसको उन्होंने कैनॉल रेस कहा। और ये जो रेस थी ना, ये कैसी थी? ये पॉजिटिवली चार्ज रेस थी, मतलब इसमें से पॉजिटिव चार्जेस निकल रहे थे, which ultimately led to the discovery of another subatomic particle. This subatomic particle had a charge equal in magnitude but opposite in sign to that of the electron. और ये जो नया रेडिएशन निकला ना, ये रेडिएशन पॉजिटिव चार्ज का रेडिएशन था और इसी पॉजिटिव चार्ज की रेडिएशन से हमारे रदरफोर्ड ने प्रोटॉन की डिस्कवरी कर दी। हमारे जो साइंटिस्ट थे अर्नेस्ट रदरफोर्ड, इन्होंने प्रोटॉन की डिस्कवरी करी और ये जो प्रोटॉन है ये इलेक्ट्रॉन के बाद दूसरा सब एटॉमिक पार्टिकल था जो एटम के अंदर पाया गया था। ये जो प्रोटॉन था ये कैसा था? हैड अ चार्ज, इसके पास भी अपना एक चार्ज था। जैसे इलेक्ट्रॉन के पास निगेटिव चार्ज था वैसे ही इस प्रोटॉन के पास अपना एक पॉजिटिव चार्ज था। इक्वल इन मैग्नीट्यूड, मतलब एटम के अंदर जितना इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते थे जितनी संख्या में, उतनी संख्या में ये प्रोटॉन्स भी पाए जाते थे, लेकिन इनकी साइन अपोजिट थी, यानी इलेक्ट्रॉन्स की साइन निगेटिव थी और इस प्रोटॉन की साइन कैसी थी? पॉजिटिव थी। और इनका जो मास था, जो वजन था ना, वो लगभग 2000 गुना था इलेक्ट्रॉन की वजह से। मतलब जो प्रोटॉन था ना वो इलेक्ट्रॉन के वजन के मुकाबले लगभग 2000 गुना ज्यादा वजन का था। It was given the name of proton और उसको रदरफोर्ड ने एक अपना अलग नाम दिया जिसको आज हम प्रोटॉन के नाम से जानते हैं। तो भाई अब तक की कहानी कुछ ऐसी है कि ईयर 1909 तक हमें यह पता चल चुका था कि एटम कोई इनडिविजिबल पार्टिकल नहीं है, एटम कोई ऐसी चीज नहीं है जिसको हम डिवाइड ही ना कर सके, बल्कि ईयर 1897 में jj Thomson ने हमें पहली बार बताया कि एटम के अंदर एक निगेटिव चार्ज होता है जिसको हम इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं, और उसके लगभग लगभग 12 साल बाद रदरफोर्ड ने हमें बताया कि भैया एटम के अंदर एक दूसरा भी चार्ज होता है, एक पॉजिटिव चार्ज होता है जिसको हम प्रोटॉन्स कहते हैं। तो यानी अब तक हमें यह पता चल चुका था कि एटम के अंदर दो अलग-अलग तरीके के चार्जेस होते हैं, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन। तो अब बात आती है कि भैया हम इन प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स को रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, इनका साइन क्या देंगे हम। तो जहां साइन देने वाली बात हुई तो वहां पर हमने इलेक्ट्रॉन्स को ई निगेटिव से रिप्रेजेंट करना शुरू किया, यानी जहां कहीं भी इलेक्ट्रॉन्स की बात होती थी हम लिख देते थे ई निगेटिव, और जहां कहीं भी प्रोटॉन की बात होती थी हमने इसे रिप्रेजेंट किया पी पॉजिटिव से, यानी जो प्रोटॉन होता है वो पॉजिटिव चार्ज है और जो इलेक्ट्रॉन होता है वो एटम के अंदर नेगेटिव चार्ज है। The mass of proton is taken as 1 unit and its charge as plus one. ये जो प्रोटॉन है इसका जो वजन नापा गया वो एक यूनिट रख लिया गया। यूनिट क्यों? क्योंकि भैया जो चार्जेस था ना उनका वजन निकालने का हमने कोई यूनिट डिसाइड नहीं करा था। जैसे हमें अपना वजन निकालना हुआ तो हम किलो में निकाल लेंगे, लेकिन चार्जेस का वजन थोड़ी ना किलो में निकालोगे तुम, तो हमने बस उन्हें यूनिट कह दिया। तो भैया जो प्रोटॉन था उसका वजन हमने 1 यूनिट मान लिया और प्रोटॉन का जो चार्ज था वो हमने प्लस वन मान लिया, और जो न्यूट्रॉन था इसका जो वजन था वो निग्लिजिबल मान लिया गया, मतलब एकदम न के बराबर। क्यों? क्योंकि रदरफोर्ड ने हमें बताया था कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसके लगभग 200 गुना ज्यादा प्रोटॉन्स का वजन होता है। तो जब प्रोटॉन को 1 माना है तो भैया इसका 2000 टाइम्स कम, मतलब नेग्लिजिबल के बराबर ही तो हुआ ना, एकदम न के बराबर इलेक्ट्रॉन्स का वजन मान लिया गया और इलेक्ट्रॉन्स को चार्ज दिया गया माइनस वन का। तो अब हमने प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, उनके चार्जेस, इन सभी की चीजों के बारे में पढ़ लिया है। तो भैया it seemed highly likely that atom was composed of protons and neutrons. तो अब तक हमें यह पता चल चुका था कि एक एटम के अंदर दो अलग-अलग तरीके के चार्जेस होते हैं, एक को हम प्रोटॉन्स यानी पॉजिटिव चार्ज कहते हैं और दूसरे को हम इलेक्ट्रॉन्स यानी नेगेटिव चार्ज कहते हैं। और ये जो चार्जेस हैं प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स, ये करते क्या हैं? म्यूचुअली बैलेंसिंग देयर चार्जेस, ये एक दूसरे को बैलेंस करते हैं, यानी जो पॉजिटिव होता है वो नेगेटिव को काट देता है, इसलिए ये जो एटम है ये स्टेबल होता है, ये ऐसे का ऐसे ही रहता है। ये हमें लगा था लेकिन ऐसा है नहीं, आगे हम पढ़ेंगे। It also appeared that the protons were in the interior of the atom. मतलब हमें एक चीज और लगा कि ये जो पॉजिटिव चार्ज है ना ये एटम के अंदर पाया जाता है और ये जो इलेक्ट्रॉन्स है इसको हम आसानी से पील्ड ऑफ कर सकते हैं। पील्ड ऑफ क्या कर सकते हैं का मतलब क्या है? मतलब हमें ये पता चला कि ये जो प्रोटॉन्स होता है, ये जो पॉजिटिव चार्जेस होता है, ये एटम के बीचों बीच पाया जाता है और ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये इन प्रोटॉन्स के चारों तरफ रिवॉल्व करते हैं। पील्ड ऑफ किया जा सकता है मतलब ये इनका जो जगह है वो चेंज किया जा सकता है, लेकिन प्रोटॉन्स का जो जगह है वो चेंज नहीं किया जा सकता। अब हमें ये सारी चीजें पता चल चुकी थी प्रोटॉन्स के बारे में, इलेक्ट्रॉन्स के बारे में। ये भी पता चल चुका था कि जो प्रोटॉन्स है वो बीच में पाया जाता है और इलेक्ट्रॉन्स इन प्रोटॉन्स के चारों तरफ रिवॉल्व करता है यानी घूमता रहता है। और इस इन सारी चीजों को जानने के बाद अब हमारे मन में एक बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि भैया ये प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स एटम के अंदर किस तरीके का स्ट्रक्चर बनाते होंगे, मतलब कैसे दिखते होंगे एटम के अंदर ये प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन। तो सारे साइंटिस्ट ने ये सारी चीजें सोची कि हाँ यार ये जानना तो बहुत जरूरी है कि ये इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स एटम के अंदर दिखते कैसे हैं। तो उन्होंने अपना अलग-अलग मॉडल पेश किया दुनिया के सामने, अलग-अलग वैज्ञानिकों ने हमें दिखाया कि भैया एटम कुछ ऐसा दिखता है। तो अब हम आगे क्या पढ़ेंगे, हम अलग-अलग एटम के मॉडल्स पढ़ेंगे। अलग-अलग साइंटिस्ट ने अपना स्ट्रक्चर दिया कि एटम ऐसा दिखता है, एटम ऐसा दिखता है। अब हम देखते हैं कि किसका मॉडल सही रहा और किसका मॉडल रहा एकदम fail. Now we will study topic number 4.2 और इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे the structure of an atom, यानी अलग-अलग वैज्ञानिकों ने हमें अपना अलग-अलग मॉडल दिखाया और बताया कि एटम कुछ ऐसा दिखता होगा। हम देखेंगे कि किसका मॉडल सबसे सही साबित हुआ, लेकिन उसके पहले कुछ पढ़ लेते हैं कि भाई we have learned Dalton's atomic theory in chapter number 3 which suggested that the atom was indivisible and indestructible. Chapter number 3 यानी एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स में इसके पहले जो चैप्टर हमने पढ़ा था उसमें हमने जॉन डाल्टन के द्वारा दी गई छह बातें पढ़ी थी जो उन्होंने एटम्स के बारे में बताया था। उन्होंने यह भी कहा था कि जो एटम होता है वो इनडिविजिबल और इनडिस्ट्रक्टिबल होता है, यानी ना तो हम एटम को तोड़ सकते हैं और ना तो एटम से छोटा कोई और पार्टिकल होता है। लेकिन but the discovery of two fundamental particles electrons and protons inside the atom led to the failure of this aspect of Dalton's atomic theory. लेकिन भाई जैसे ही जैसे वैज्ञानिक थोड़ा एडवांस होते गए, उन्हें इस बात से डाउट था कि एटम को सच में डिवाइड नहीं कर सकते क्या, तो उन्होंने इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स की डिस्कवरी कर दी जो एटम के अंदर पाया जाता है, और इस वजह से जो डाल्टन एटॉमिक थ्योरी थी वो बिल्कुल फेल हो जाती है। It was then considered necessary to know how electrons and protons are arranged within an atom. अब जब ये पता चल गया कि एटम को डिवाइड किया जा सकता है, एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स पाए जाते हैं, तो वैज्ञानिकों के मन के अंदर ये जानने की इच्छा हुई कि भाई ये इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स एटम्स के अंदर कैसे अरेंज्ड हैं। जैसे हमारी बॉडी में फेफड़ा अपनी जगह पर है, हमारा जो लीवर, किडनी, जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वो अपनी अपनी जगह पर है, है ना। तो बिल्कुल वैसे ही वैज्ञानिकों ने सोचा कि एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स कैसे अरेंज्ड हैं, इसका पता लगाया जाए। और इस चीज का पता लगाने के लिए अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अपना अलग-अलग एटॉमिक मॉडल पेश किया दुनिया के सामने। jj थॉम्सन वो पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने Structure of atom को लेकर अपना मॉडल दुनिया को दिखाया। तो सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, jj थॉम्सन का मॉडल जो उन्होंने बताया था कि एटम कुछ ऐसा दिखता है। Thomson proposed the model of an atom to be similar to that of Christmas pudding. अब देखो क्रिसमस पडिंग क्या होता है, क्रिसमस पे एक केक के तरीके से बनाया जाता है। आप कुछ बिल्कुल ऐसे देख सकते हो, ये है हमारा क्रिसमस पडिंग। ये केक होता है एक्चुअल में, और इस केक के बीच में ना, बीच बीच में, बीच बीच में ड्राई फ्रूट्स होते हैं, काजू, बादाम, नट्स, ये सारी चीजें बीच बीच में ऐसे चिपकी हुई होती हैं। तो बिल्कुल जो jj थॉम्सन का एटॉमिक मॉडल था ना, वो बिल्कुल क्रिसमस पडिंग की तरह था। The electrons in a sphere of positive charge were like currants in a spherical Christmas pudding. आप देख पा रहे हो ये जो पूरा स्फेरिकल केक है, ये जो क्रिसमस पडिंग है, आप देख रहे हो ये जो गोला सा दिख रहा है ना, ये पूरा केक है और इस केक के बीच में ना छोटे-छोटे ड्राई फ्रूट्स लगे हैं। तो jj थॉम्सन ने बताया कि भैया एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं ना, वो बिल्कुल इसी ड्राई फ्रूट्स की तरह होते हैं और जो प्रोटॉन्स होते हैं वो पुल-, पूरे के पूरे ये केक के स्फीयर की तरह होते हैं। ये जो केक का पूरा गोला दिख रहा है ना आपको, मतलब ये जो पूरा केक है इसकी तरह पॉजिटिव चार्ज भी एटम के अंदर फैला होता है और जो निगेटिव चार्ज यानी जो इलेक्ट्रॉन्स होता है वो ड्राई फ्रूट की तरह बिल्कुल कहीं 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 पूरे पॉजिटिव चार्ज के बीच में चिपका हुआ होता है। तो बिल्कुल क्रिसमस पडिंग की तरह उन्होंने ये अपना एटम का मॉडल पेश किया था, हमें दिखाया था। We can also think of a watermelon. आप क्रिसमस पडिंग नहीं समझ पा रहे हो तो आपने वाटरमेलन तो कभी ना कभी खाया होगा, अ, तरबूज आपने कभी ना कभी जरूर खाया होगा। तो आपने देखा होगा कि the positive charge in the atom is spread all over like the red edible part of the watermelon. आपने देखा है कि जो वाटरमेलन होता है उसका जो लाल वाला हिस्सा होता है केवल वही हम खाते हैं। तो बिल्कुल इस लाल वाले हिस्से की तरह एटम के अंदर पॉजिटिव चार्ज फैले हुए होते हैं और जो, जो बिया है इस वाटरमेलन के जो सीड्स है ना, वो बिल्कुल इलेक्ट्रॉन्स की तरह होते हैं जो पॉजिटिव चार्ज के स्फीयर में कहीं-कहीं चिपके होते हैं, स्टब्ड होते हैं। ठीक है, आप ये देख रहे हो पूरा स्ट्रक्चर दिया है। आप मान लो ये पूरा वाटरमेलन है और ये वाला जो हिस्सा होता है, ये, ये, ये जो हिस्सा होता है, ये लाल वाला हिस्सा मान लो जिसको हम वाटरमेलन में खाते हैं, तो ये जितना भी लाल वाला हिस्सा आपको दिख रहा है ना, ये आप मान लो कि पॉजिटिव चार्ज एटम के अंदर बिल्कुल ऐसे ही फैले होते हैं और जो निगेटिव चार्ज होता है वो बिल्कुल वाटरमेलन के सीड्स की तरह होता है जो कहीं-कहीं बीच-बीच में चिपका होता है, स्टब्ड होता है। तो jj थॉम्सन का मॉडल बिल्कुल ऐसा ही था। उन्होंने बिल्कुल ऐसा ही दिखाया था कि भैया एटम के अंदर पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज बिल्कुल ऐसे ही अरेंज्ड होते हैं। अब ये एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री दी गई है jj थॉम्सन के बारे में, आप इसे पढ़ लेना और जान लेना कि jj थॉम्सन कौन थे, उनका जन्म कब हुआ था, उनकी मृत्यु कब हुई थी। ये सारी चीजें आपको इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है जानने के लिए, तो इसलिए मैं नहीं पढ़ा रहा हूं। आपको पढ़ना हो तो आप जरूर पढ़ लेना। लेकिन मेन बात हम जरूर पढ़ेंगे कि भैया जो पूरा jj थॉम्सन का एटॉमिक मॉडल था ना, उसका जो निचोड़ था वो क्या था। Thomson propose that an atom consist of a positively charged sphere and the electrons are embedded in it. jj Thomson ने ये बताया था कि भैया जो एटम होता है ना वो बिल्कुल वाटरमेलन की तरह होता है। जैसे वाटरमेलन में जो लाल वाला हिस्सा होता है जिसको हम खाते हैं, बिल्कुल वैसी तरह पॉजिटिव चार्ज पूरे एटम में फैले होते हैं और जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं एटम के अंदर वो बिल्कुल वाटरमेलन के बीए की तरह होते हैं, जो कहीं-कहीं, कहीं-कहीं वाटरमेलन के बीच में पाए जाते हैं, जो एम्बेडेड होते हैं, यानी उस पॉजिटिव चार्ज के साथ इलेक्ट्रॉन्स भी चिपके हुए हैं, ठीक है। और दूसरी बात उन्होंने क्या कही थी, उन्होंने कहा था कि the negative and positive charges are equal in magnitude. बहुत बड़ी बात उन्होंने कही, कहा कि भैया जो निगेटिव यानी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और जो पॉजिटिव चार्जेस यानी प्रोटॉन्स होते हैं, इनकी संख्या एटम के अंदर लगभग बराबर होती है, जिसकी वजह से एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, यानी जितनी संख्या में पॉजिटिव चार्जेस हैं उतनी ही संख्या में निगेटिव चार्जेस हैं, इसलिए पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज एक दूसरे को कैंसिल करके पूरा एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल हो जाता है। अब भाई jj थॉम्सन ने तो बता दिया कि पूरा एटम ऐसा दिखता है, लेकिन although Thomson's model explained that atoms are electrically neutral, the results of experiments carried out by other scientists could not be explained by this model, as we will see below. लेकिन जो jj थॉम्सन का मॉडल था ना, उन्होंने ये तो कह दिया कि जो पूरा, अ, एटम होता है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, यानी पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज बराबर की संख्या में पाए जाते हैं। लेकिन जब बाकी वैज्ञानिकों ने इस बात की पुष्टि करने के लिए, इस बात को सच साबित करने के लिए उन्होंने अपना अपना एक्सपेरिमेंट किया ना, तो jj थॉम्सन की ये बात गलत निकली। और अब दूसरे वैज्ञानिक आते हैं जिन्होंने अपना Structure of atom का मॉडल पेश किया और जिनका नाम अर्नेस्ट रदरफोर्ड था। अब इनके मॉडल के बारे में भी पढ़ लेते हैं। नाउ नेक्स्ट टॉपिक में हम पढ़ेंगे Rutherford's model of an atom. jj Thomson का जो Structure of atom का मॉडल था वो कहीं ना कहीं कुछ बातें बताने में फेल रहा और इसी वजह से रदरफोर्ड ने अपना Structure of atom का मॉडल पेश किया दुनिया को, और ये सबसे ज्यादा सक्सेसफुल मॉडल माना जाता है क्योंकि इसी मॉडल में रदरफोर्ड ने हमें न्यूक्लियस से भी इंट्रोड्यूस कराया कि न्यूक्लियस नाम की भी कोई चीज होती है। तो चलो देखते हैं कि रदरफोर्ड ने कैसे Structure of atom का पता लगाया और एटम के अंदर रदरफोर्ड के अकॉर्डिंग कौन-कौन सी चीजें कहां पर अरेंज होती है वो देखते हैं। Ernest Rutherford was interested in knowing how the electrons are arranged within an atom. Rutherford को सबसे ज्यादा इंटरेस्ट ना इस बात को जानने में था कि भैया एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स कहां पर अरेंज होते हैं और किस तरीके से अरेंज होते हैं, क्योंकि jj थॉम्सन का जो मॉडल था वो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉन्स की ही अरेंजमेंट को लेकर फेल हुआ था। तो रदरफोर्ड ने सबसे पहले ये पता लगाने की कोशिश करी कि ये इलेक्ट्रॉन्स एटम के अंदर किस तरीके से पाए जाते हैं, ठीक है। और इस चीज के लिए रदरफोर्ड ने एक वर्ल्ड फेमस एक्सपेरिमेंट किया जिसको हम गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट के नाम से जानते हैं। अगर आप गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट अच्छी तरीके से समझ गए ना तो आप Structure of atom को बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर ले जाओगे। इस एक्सपेरिमेंट में रदरफोर्ड ने क्या किया कि अल्फा पार्टिकल्स को उन्होंने एक बहुत ही पतले से, बहुत ही थिन गोल्ड फॉइल पर स्ट्राइक करवाया, यानी अल्फा पार्टिकल को गोल्ड फॉइल पर गिराया। और फिर क्या हुआ, उसके बेस पर उन्होंने अपना न्यूक्लियर मॉडल पेश किया था। उनका जो गोल्ड फॉइल सेटअप था वो कुछ ऐसा था। एक्सपेरिमेंट करने के लिए उन्होंने कुछ ऐसा ही सेटअप बनाया था। देखो इनमें क्या-क्या चीजें हैं वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले, सबसे पहले तो आपको ये जो बड़ा सा क्यूबाइडल बॉक्स दिख रहा है, ये लीड का बॉक्स है। लीड का बॉक्स है मतलब कि जो अल्फा पार्टिकल्स हैं वो कहीं और ना बिखरे, इसलिए इसको लीड के बॉक्स में पैक कर दिया गया था, ठीक है। और ये जो छोटा सा आप देख रहे हो ये होल था जिस होल से अल्फा पार्टिकल्स निकलते थे, ठीक है। और ये जो आप बड़ा सा देख रहे हो ये सोर्स ऑफ अल्फा पार्टिकल है, यानी आप इसको रेडियम भी कहते हो। रेडियम अल्फा पार्टिकल्स रेडिएट करता है, यानी अल्फा पार्टिकल्स निकालता है, ठीक है। तो ये सोर्स ऑफ अल्फा पार्टिकल है। एंड नेक्स्ट थिंग ये है गोल्ड फॉइल। और ये जो गोल्ड फॉइल था ना, ये लगभग हजार एटम्स से मिलकर बना हुआ था, मतलब हजार एटम्स पतला था ये, ठीक है। और ये जो आप येलो कलर की चीज देख रहे हो जो गोल्ड फॉइल के चारों तरफ है, ये है फ्लोरेसेंट स्क्रीन। यानी रदरफोर्ड ने अल्फा पार्टिकल्स को अगर इस गोल्ड फॉइल पर गिराया है तो ये गोल्ड फॉइल कहीं ना कहीं इन अल्फा पार्टिकल्स को रिफ्लेक्ट करेगा। कहीं ना कहीं भाई ऑब्वियस सी बात है ना, जब इस गोल्ड फॉइल पर अल्फा पार्टिकल आएगा तो हो सकता है अल्फा पार्टिकल यहां चला जाए, हो सकता है यहां चला जाए, तो इन्हें ये अल्फा पार्टिकल प्रॉपरली दिखना चाहिए, इसलिए इन्होंने फ्लोरेसेंट स्क्रीन का यूज किया। यानी अगर कहीं भी इस स्क्रीन पर ये रेडिएशन, अल्फा रेडिएशन पड़ता तो उन्हें बहुत ही क्लियरली दिखाई दे देता। तो ये था इनका पूरा सेटअप। ये गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट इन्होंने किया और फिर जाकर Structure of atom हमें बताया, ठीक है। तो गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट करते टाइम ना, अ, उन्होंने अल्फा पार्टिकल्स क्यों लिया था, ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन है। उन्होंने केवल सोने का ही फॉइल क्यों लिया, गोल्ड फॉइल ही क्यों लिया, वो आयरन फॉइल भी ले सकते थे, एल्यूमिनियम फॉइल भी ले सकते थे। तो ऐसा इसलिए रहा कि सबसे पहले ही selected gold foil because he wanted as thin layer as possible. आपको यह बताने की जरूरत नहीं है कि गोल्ड इस दुनिया का सबसे ज्यादा मैलिएबल मेटल है। मैलिएबल का मतलब क्या होता है कि जिसको हम सीट्स में कन्वर्ट कर सकें, जिसको हम पतले पतले शीट्स में कन्वर्ट कर सकें। तो गोल्ड सबसे ज्यादा पतला किया जा सकता है, इसलिए क्या किया इन्होंने, गोल्ड फॉइल सेलेक्ट किया, ठीक है। तो रदरफोर्ड ने जो गोल्ड फॉइल सेलेक्ट किया था वो लगभग हजार एटम्स मोटा था, ठीक है। अब दूसरी बात यह है कि भाई रदरफोर्ड ने अल्फा पार्टिकल्स ही क्यों चुना, वो और भी कोई रेडिएशन यूज कर सकते थे। तो yes, alpha particles are doubly charged helium ions. Rutherford ने जब भी अल्फा पार्टिकल चूज करा था ना, तो उनके दिमाग में ये था कि भैया जो अल्फा पार्टिकल होता है वो हीलियम आयन से मिलकर बनता है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं, और जो हीलियम होता है ना, इसके आउटर सेल में दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, यानी हीलियम को अगर किसी से केमिकली कंबाइन होना हुआ, अगर हीलियम को किसी से केमिकल रिएक्शन करना हुआ तो उसे दो इलेक्ट्रॉन्स देने पड़ेंगे, और देने की वजह से हीलियम के पास पॉजिटिव चार्ज आ जाता है और इस वजह से हम इसको डबली चार्ज कहते हैं, टू पॉजिटिव यानी डबली चार्ज्ड। ठीक है, तो अल्फा पार्टिकल सबसे पहले तो डबली चार्ज थे और इनका जो एटॉमिक मास यूनिट था वो फोर यू था और इसी वजह से अल्फा पार्टिकल के अंदर काफी एनर्जी होती है। और ये जो गोल्ड फॉइल के अंदर जो प्रोटॉन्स होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, वो तो हर एटम के अंदर होते हैं, तो ये प्रोटॉन से अल्फा पार्टिकल्स काफी हैवी होते हैं और आसानी से प्रोटॉन्स को क्रॉस करके वो दूसरी तरफ जा सकते हैं। इस वजह से इन्होंने अल्फा पार्टिकल का यूज किया। किसी और पार्टिकल का यूज करते ना तो प्रोटॉन से टकराकर वापस आ जाता या इलेक्ट्रॉन से टकराकर वापस आ जाता। ठीक है, तो इन्होंने सोचा कि भाई कोई ऐसी चीज लेते हैं जो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन से टकराकर वापस ना आए बल्कि इसे क्रॉस कर जाए। इस वजह से इन्होंने क्या लिया, अल्फा पार्टिकल लिया। ठीक है, अच्छा तीसरा, it was expected that alpha particle would be deflected by sub atomic particle in the gold atoms. जैसा रदरफोर्ड ने पहले ही सोच रखा था कि गोल्ड के अंदर प्रोटॉन्स भी होंगे, इलेक्ट्रॉन्स भी होंगे, और इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स होने की वजह से कोई भी रेडिएशन अगर यहां से छोड़ा जाए ना तो वो ऑटोमेटिकली स्ट्राइक कर जाएगा, या तो प्रोटॉन से स्ट्राइक कर जाएगा या इलेक्ट्रॉन से स्ट्राइक कर जाएगा और डिफ्लेक्ट हो जाएगा, इधर उधर फैल जाएगा। और इस चीज को ध्यान में रखते हुए उन्होंने क्या किया, अल्फा पार्टिकल चूज किया था। क्यों? क्योंकि अल्फा पार्टिकल काफी हैवी होता है प्रोटॉन्स के मुकाबले और इस वजह से वो प्रोटॉन्स को इजीली क्लियर कर देता। तो उन्होंने इस वजह से अल्फा पार्टिकल लिया, उन्होंने इस वजह से गोल्ड फॉइल लिया, क्योंकि ये यूनिक था इस एक्सपेरिमेंट के लिए। ठीक है, अब ये पूरे एक्सपेरिमेंट के लिए तैयार थे और इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया और इस एक्सपेरिमेंट से इन्हें क्या मिला ये देखते हैं। ये टोटली अलग और इनक्रेडिबल रिजल्ट मिला था उन्हें इस एक्सपेरिमेंट से। क्या मिला था उन्हें? सबसे पहला, most of the fast moving alpha particle passed straight through the gold foil. सबसे पहले हुआ क्या कि भाई ज्यादातर जितने भी अल्फा पार्टिकल यहां से निकल रहे थे ना इस रेडियम से, वो गोल्ड फॉइल को पास कर जा रहे थे। तो ये बात तो रदरफोर्ड ने ऑलरेडी सोची थी। क्यों? क्योंकि ये अल्फा पार्टिकल हैवी थे प्रोटॉन से, इलेक्ट्रॉन से, तो पास तो होना ही था। तो ये तो इन्होंने एक्सपेक्ट ही करा था कि ऐसा होगा। ठीक है, और इन्होंने क्या ऑब्जर्व किया, इन्होंने एक चीज और ऑब्जर्व करी कि some of the alpha particle were deflected by the foil by small angles. मतलब कुछ, कुछ रेडिएशंस ऐसे थे जो गोल्ड फॉइल से टकराकर डिफ्लेक्ट हो जाते थे, छोटे-छोटे एंगल से, मतलब बहुत कम एंगल से। ठीक है, ये छोटे-छोटे एंगल से ये क्या हो जाते थे, डिफ्लेक्ट हो जाते थे। ये देख रहे हो, बहुत ही कम एंगल से ये अल्फा पार्टिकल्स डिफ्लेक्ट हो जा रहे हैं। तो दूसरी चीज तो इन्होंने ये देखी। ठीक है, तीसरी चीज इन्होंने इस एक्सपेरिमेंट में एक बहुत ही गजब की चीज देखी। क्या देखा? इन्हें इस चीज की उम्मीद नहीं थी कि surprisingly one out of every twelve thousand particles appeared to rebound. मतलब जितने रेडिएशंस इस गोल्ड फॉइल पर पड़ते थे हर 12,000 रेडिएशंस के बाद एक रेडिएशन ऐसा था जो वापस आ जाता था। हर 12,000 रेडिएशंस जो गोल्ड फॉइल पर पड़ते थे अल्फा पार्टिकल के, उसके बाद एक ऐसा रेडिएशन आता था जिसको गोल्ड फॉइल वापस भेज देता था। तो इस चीज से रदरफोर्ड काफी ज्यादा सरप्राइज हो गए। क्यों? क्योंकि अल्फा पार्टिकल काफी हैवी होते हैं और वो प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स को इजीली क्रॉस कर सकते हैं, तो क्रॉस क्यों नहीं हुआ, ये वापस कैसे आ जा रहे हैं? तो भैया इस चीज को उन्होंने प्रॉपरली स्टडी करा और अपने इस एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट को ना उन्होंने एक शब्दों में, शब्दों में मतलब पूरा सेंटेंस, उन्होंने जब भी एक्सपेरिमेंट करा था तो उनका एक प्रॉपर सेंटेंस आया था मीडिया में। उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि भाई this result was almost as incredible as you fire a 15 inch shell at a piece of tissue paper and it comes back and hits you. Rutherford ने सोचा था कि मैं अल्फा पार्टिकल भेज रहा हूं, अल्फा पार्टिकल तो किसी को भी क्रॉस कर ले जाएगा, लेकिन जब अल्फा पार्टिकल्स वापस आ गए गोल्ड फॉइल से टकराकर, तो उन्होंने अपना एक स्टेटमेंट दिया, ये वर्ल्ड फेमस स्टेटमेंट रहा कि भैया मुझे इस गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट से कुछ ऐसा रिजल्ट मिला जैसे कि अगर हम तोप से कोई गोली दागते हैं ना, 15 इंच सेल, यानी सेल का मतलब क्या होता है, गोली, ठीक है, जो, जो बारूद में भरा जाता है, जो तोप के अंदर जो गोला भरा जाता है, इसको हम सेल कहते हैं, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि अगर आप तोप के अंदर गोला भर के फेंकते हो टिश्यू पेपर के ऊपर, टिश्यू पेपर उसे वापस कर दे, कुछ ऐसा रिजल्ट मुझे मिला है। रदरफोर्ड ने ये कहा था। ये टोटली इम्पॉसिबल है यार, ऑब्वियसली गोली टिश्यू पेपर कैसे रोक लेगी। टिश्यू पेपर, आप ऐसे सोचो कि इन्हें कुछ ऐसा रिजल्ट मिला था कि इन्होंने अल्फा पार्टिकल भेजा और अल्फा पार्टिकल वापस आ गया, अल्फा पार्टिकल वापस नहीं आता है। कुछ ऐसा रिजल्ट था इनका जैसे आप बंदूक से गोली मारो और वो टिश्यू पेपर से टकरा के वापस आ जाए, ठीक है, तो ऐसा होता ही नहीं है ना। तो ये इनको काफी सरप्राइज किया और इन्होंने सोचा कि ऐसा क्यों हुआ, और उन्होंने अपना न्यूक्लियर मॉडल दिया। न्यूक्लियर मॉडल हम आगे पढ़ते हैं, पहले आप ऐसा समझो कि इसको हम रियल लाइफ में थोड़ा सा रिलेट करके पढ़ते हैं कि, अ, रदरफोर्ड ने क्या एक्सपेक्ट किया था और उन्हें क्या मिला। रदरफोर्ड ने एक्सपेक्ट ये करा था कि भाई जो, जो एटम्स होते हैं ना वो पूरी तरीके से भरे हुए होते हैं, मतलब इसमें पॉजिटिव चार्जेस हमेशा भरे होते हैं, जैसा jj थॉम्सन ने बताया था कि पॉजिटिव चार्जेस फैले हुए होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स कहीं-कहीं पाए जाते हैं। तो इन्होंने ये सोचा था कि एटम पूरी तरीके से भरा होता है, ठीक है, और अगर एटम्स पूरी तरीके से भरा होता तो क्या होता, जितने भी अल्फा पार्टिकल्स वो भेजते ना एटम के पास, वो फटाफट टकरा के वापस आ जाता। होता कि नहीं, वो फटाफट टकरा के वापस आ जाता, वो टकराता एटम्स से और वापस आ जाता, टकराता एटम से और वापस आ जाता, टकराता एटम से और वापस आ जाता। और इसी वजह से jj थॉम्सन का मॉडल फेल हो गया। jj थॉम्सन ने प्रॉपरली कहा था कि भाई एटम कुछ ऐसा है कि ये पूरा प्रोटॉन्स से भरा हुआ है, और अगर ऐसा है तो जितने भी अल्फा पार्टिकल रदरफोर्ड भेजे होते वो सारी तो टकराकर वापस आ जाती ना, जितने उन्होंने अल्फा पार्टिकल भेजे ज्यादातर पास हो जा रहे थे। तो ये थोड़ा इनको ऑड लगा कि ऐसा क्यों हुआ। तो उन्होंने जो रियलिटी एक्सपेक्ट करी वो कुछ ऐसा था कि उन्होंने कहा कि भैया एटम पूरा भरा नहीं होता, बल्कि वो बार्ब्ड वायर, बार्ब्ड वायर मतलब ये जो कटीले तार होते हैं ना, इनकी तरह होता है, जिनके बीच में काफी जगह होता है, ठीक है। क्योंकि जो रदरफोर्ड थे उन्होंने जब अल्फा पार्टिकल्स को भेजा था तो ज्यादातर अल्फा पार्टिकल्स पास हो जा रहे थे, कुछ अल्फा पार्टिकल ऐसे थे जो टकराकर अपना रास्ता बदल दे रहे थे, वापस आ जा रहे थे, टकरा के वापस आ जा रहे थे, और कुछ ऐसे थे जो टकरा कर क्या कर रहे थे, डिफ्लेक्ट हो जा रहे थे, थोड़ा एंगल चेंज कर दे रहे थे, ठीक है। तो उनकी एक्सपेक्टेशन ये थी कि एटम पूरा भरा हुआ होता है, लेकिन एटम पूरा भरा हुआ नहीं था। ये बात उन्हें कैसे पता चली? क्योंकि ज्यादातर अल्फा पार्टिकल्स पास कर जा रहे थे, ठीक है। तो इस चीज से इन्होंने अपने गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट से क्या पाया, ठीक है। सबसे पहले उन्होंने कहा कि most of the space inside the atom is empty because most of the alpha particle pass through the gold foil without getting deflected. उन्होंने कहा कि भाई एटम्स के अंदर ज्यादातर जो जगह होती है ना, ये देख रहे हो आप, ये इन्हीं का स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट है। आप देख रहे हो कि ज्यादातर जो अल्फा पार्टिकल के रेडिएशन से वो पास हो जा रहे हैं। तो इस बात से उन्होंने ये अंदाजा लगाया कि ज्यादातर एटम्स में जो जगह होते हैं ना वो खाली होता है, वो एम्प्टी होता है। तो सबसे पहली बात ये कि एटम्स में सबसे ज्यादा जगह क्या होता है, खाली होता है, रदरफोर्ड के अकॉर्डिंग, ठीक है। दूसरा, very few particle were deflected from their path, indicating that the positive charge of the atom occupies very little space. देखो कुछ पार्टिकल्स ऐसे भी थे जो अपना रास्ता बदल दे रहे थे, जैसे देखो ये यहां आया, फिर अपना एंगल थोड़ा सा चेंज करके थोड़ा तिरछा चला गया। इसका मतलब इन्होंने, रदरफोर्ड ने ये समझा कि भाई कुछ, कुछ एटम के अंदर पॉजिटिव चार्जेस जो होते हैं ना वो बहुत छोटी जगह पर पाए जाते हैं, और जब यहां पर अल्फा पार्टिकल्स टकरा रहे थे तो वो अपना रास्ता चेंज कर ले रहे थे ऐसे, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने फिर क्या बताया कि very small fraction of alpha particle were deflected by 180 degree, indicating that all the positive charge and mass of the gold atom were concentrated in a very small volume within the atom. हमने देखा ये भी कि भाई कुछ अल्फा पार्टिकल्स ये थे जो डायरेक्टली वापस आ जा रहे थे, 180 डिग्री पे वापस आ जा रहे थे। ये देख रहे हो आप, ये जा रहे हैं और टकराकर वापस आ जा रहे हैं। ये देख रहे हो आप, एक ये देखो ये गया था सीधा वापस आ गया, गया सीधा वापस आ गया। इसका मतलब उन्होंने ये निकाला कि भाई एटम्स के अंदर ना पॉजिटिव चार्ज का एक पूरा गुच्छा होता है, और जब इससे अल्फा पार्टिकल्स टकराती है तो वो वापस उसी एंगल से आ जाती है, एकदम 180 डिग्री से वो वापस आ जाती है। मतलब इन्होंने ये कहा कि भैया एटम का जो ज्यादातर मेन हिस्सा होता है वो बीच में पाया जाता है और बहुत ही छोटी जगह पर पाया जाता है। इस छोटी सी जगह को उन्होंने एक नाम दिया न्यूक्लियस। क्या कहा उन्होंने? न्यूक्लियस। इन्होंने सेंटर ऑफ द एटम कहा कि जो एटम का ज्यादातर जो ब्रेन होता है वो सेंटर में होता है, और जिसको उन्होंने न्यूक्लियस का नाम दिया। ठीक है, यहां तक जो रदरफोर्ड थे ना, उन्होंने न्यूक्लियस का साइज भी बता दिया था। उन्होंने कैलकुलेट किया कि radius of the nucleus is about ten to power five times less than the radius of the atom. जैसे आप ऐसे समझ लो कि अगर पूरे एटम का, पूरे एटम का जो रेडियस है, मान लेते हैं हम कि ten to the power five metre है, पूरे एटम का जो रेडियस है हम मान लेते हैं ten to the power five metre है, तो इस न्यूक्लियस का रेडियस उन्होंने बताया कि कितना होगा, वन मीटर होगा। मतलब न्यूक्लियस के रेडियस के मुकाबले एटम का रेडियस दस पावर फाइव मीटर ज्यादा बड़ा होता है। ठीक है, ten to the power five times ज्यादा बड़ा होता है। मतलब न्यूक्लियर अगर एक मीटर रेडियस का है तो atom ten to the power five metre radius का होगा। गॉट इट? इतना समझ में आया? और इसके बाद उन्होंने फाइनली एटम कैसा दिखता है ये चीजें हमें बताई, जिसको हम न्यूक्लियर मॉडल ऑफ एटम कहते हैं, क्योंकि सबसे पहली बार एटम के अंदर न्यूक्लियस का पता लगाया गया था, इसलिए nuclear model of an atom. ठीक है, तो आपको याद रखने की बात केवल इतनी ही है, जो रदरफोर्ड ने सबसे मेन चीज कही थी वो ये है कि एटम रदरफोर्ड के अकॉर्डिंग कैसा दिखता है। On the basis of this experiment Rutherford put forward the nuclear model of an atom which had the following features. उन्होंने अपना गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट किया था और उस पर काफी स्टडी किया, और स्टडी करने के बाद उन्होंने एटम के स्ट्रक्चर के बारे में हमें कुछ बताया। उन्होंने क्या कहा? कहा कि there is a positively charged centre in an atom called the nucleus. मतलब एटम के अंदर, एक second, let me change the colour of the pen. उन्होंने कहा कि भाई एटम के अंदर क्या होता है, there is a positively charged centre, मतलब एटम के बीच में ना एक ऐसा जगह होता है जहां पर केवल और केवल पॉजिटिव चार्जेस पाए जाते हैं। ठीक है, और इस, इस सेंटर को उन्होंने नाम दिया न्यूक्लियस। क्या नाम दिया उन्होंने? न्यूक्लियस, जो पॉजिटिवली चार्ज्ड सेंटर होता है, मतलब एटम के अंदर एक छोटी सी जगह होती है जहां पर सारे पॉजिटिव चार्जेस इकट्ठा होते हैं, और इस जगह को उन्होंने क्या नाम दिया? न्यूक्लियस नाम दिया। Nearly all the mass of an atom resides in the nucleus. उन्होंने कहा कि भाई एटम का जो ज्यादातर वजन होता है ना, वो इसी न्यूक्लियस की वजह से होता है। न्यूक्लियस हैवी है, इस वजह से पूरा एटम हैवी है। ठीक है, the electrons revolve around the nucleus in circular path. इन्होंने यहीं पर गलती कर दी थी। इनके ड्रॉबैक्स के बारे में भी हम पढ़ेंगे, इनके मॉडल के ड्रॉबैक्स के बारे में भी पढ़ेंगे। इन्होंने यही गलती कर दी थी। इन्होंने कहा था कि भैया इस न्यूक्लियस के चारों तरफ ना सर्कुलर पाथ्स हैं, यानी सर्कुलर रास्ते हैं, गोलाकार रास्ते हैं, और इन्हीं रास्तों में न्यू जो इलेक्ट्रॉन है वो रिवॉल्व करता है, वो चारों तरफ न्यूक्लियस के घूमता है। ठीक है, चलो देखते हैं इनके आगे हम जब पढ़ेंगे ड्रॉबैक्स के बारे में तो हम बताएंगे कि यही बात इन्होंने गलत कही थी। ठीक है, तो दूसरा इन्होंने ये कहा कि भैया न्यूक्लियस के चारों तरफ सर्कुलर रास्ते होते हैं और इन्हीं सर्कुलर रास्तों में इलेक्ट्रॉन्स घूमते रहते हैं न्यूक्लियस के चारों तरफ। The size of the nucleus is very small as compare to the size of the atom. जैसे मैंने आपको बताया कि एटम का साइज अगर ten to the power five metre है तो जो न्यूक्लियस का साइज होगा वो लगभग एक मीटर होगा। मतलब एटम के साइज के मुकाबले न्यूक्लियस का साइज काफी छोटा बताया उन्होंने। ठीक है, तो दो बातें तो उनकी बहुत सही रही, केवल ये एक बात ऐसी रही जो इनके पूरे न्यूक्लियर मॉडल को फेल कर देती है। Now drawbacks of the Rutherford model of an atom. Rutherford ने सारी बातें सही करी थी, बस एक चीज उन्होंने एक ऐसी बात कह दी थी। उन्होंने कहा था ना कि भाई एटम के अंदर न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के चारों तरफ सर्कुलर रास्ते होते हैं और इन्हीं सर्कुलर रास्तों पर इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमते रहते हैं, और यही बात इन्होंने गलत कही थी। ठीक है, the revolution of the electron in a circular orbit is not expected to stable. ये बात उनकी पूरी तरीके से सही नहीं निकली। कैसे नहीं निकली? क्योंकि any particle in a circular orbit would undergo acceleration. हम जानते हैं कि कोई भी चीज अगर वो चल रही है, चाहे वो सर्कुलर रास्ते पर चल रही हो, चाहे वो सीधे रास्ते पर चल रही हो, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट अगर चल रहा है ना, तो वो कभी ना कभी अपनी स्पीड घटाएगा और बढ़ाएगा। ऐसा होता है, बिल्कुल होता है। भाई आप गाड़ी चलाते हो, गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो गया तो क्या हुआ, गाड़ी रुक जाएगी ना। बिल्कुल ऐसे ही revolving electron would lose energy and finally fall into the nucleus. जब रदरफोर्ड ने बताया कि चारों तरफ इलेक्ट्रॉन घूमता है तो बाकी साइंटिस्टों ने कहा कि यह बात गलत है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स को भी घूमने के लिए क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए, और जब उसे ये एनर्जी नहीं मिलेगी तो ये इलेक्ट्रॉन घूमते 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 धीरे धीरे आके इस न्यूक्लियस से टकरा जाएगा और न्यूक्लियस ब्लास्ट कर जाएगा। और इसी वजह से रदरफोर्ड इस चीज को बता नहीं पाए कि ये इलेक्ट्रॉन एनर्जी कहां से लेता है। भाई अब तो गाड़ी चल रही है तो उसको हम पेट्रोल टंकी से पेट्रोल डलवाते हैं, तो रदरफोर्ड को बताना चाहिए ना ये इलेक्ट्रॉन एनर्जी कहां पाएगा जो लगातार घूमता ही रहेगा। तो इस चीज को बताने में रदरफोर्ड फेल हो गए और उनके मॉडल का सबसे बड़ा ड्रॉबैक यही रहा कि electrons are not stable on their orbit. So this is all about the jj Thomson's model and Rutherford's model. These are the two world famous model of the atoms जो हमें दिखाया गया था और सबसे ज्यादा सक्सेसफुल रदरफोर्ड का मॉडल रहा था। इसके बाद जो रदरफोर्ड में कमियां रही थी ना, वो बोहर ने पूरी कर दी थी। Bohr model of an atom हम नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे और, अ, सेल्स के बारे में पढ़ेंगे, हम न्यूट्रॉन्स के बारे में पढ़ेंगे, वैलेंसी के बारे में पढ़ेंगे, ये हम अपनी अगली वीडियो में पढ़ेंगे। I hope आपको ये चैप्टर का ये पार्ट बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और अगर वीडियो समझ में आया हो और आपने पसंद करा हो ना यार, तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना, दोस्तों के साथ शेयर करो। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में, तब तक देखते रहिए Structure of atom का पार्ट दोबारा दोबारा दोबारा। बाय बाय, टेक केयर, सत श्री अकाल एंड जय हिंद।